मैं पंडित राजगुरु सर्मा आज आपको बताने वाला हूँ महाग्यानी विद्वान पंडित चानक कैजी की दस बातें जो आपके जीवन में ग्यान की जोत जला सकती हैं तो मेरे प्यारे मित्रों नमबर एक बात ध्यान से सुनें दीपक अंदकार को खाता है और काजल को जनम देता है प्राणी जैसा अंद खाता है उसकी वैसी ही संतती होती है नमबर दो कलम और पुस्तक एवं मिस्तरी जिसके पास एक बार चली जाती है वो उसी की होकर रहे जाती है नमबर तीन कर्ष्ट आने से पहले मनुष्य की बुद्धी विपरीत हो जाती है नमबर चार, क्रोध से मनुष्य का विनास होता है, इसलिए क्रोध को यमराज भी कहा जाता है नमबर पांच, इस्त्रियों का सौंद्रिय उनका पतिवरत धरम होता है नमबर छे, छमा करना तपस्वियों का रूप माना जाता है नमबर साथ, सत्य से प्रत्वी स्थर है, सत्य से सूर्य तपता है, सत्य से वायू बहती है और सब सत्य से इस्थर है नमबर आठ, पंचियों में कोवा चंडाल होता है, पस्वों में कुत्ता चंडाल होता है मुनियों में पापी चंडाल होता है लेकिन निंदा करने वाला सबसे बड़ा चंडाल होता है जो जगत की दुरगती कर देता है नमबर नो जो पीट पीछे काम बिगाडे और सामने मीठी मीठी बाते बनाए ऐसे मित्र को मुख पर दूद लगे हुए किन्तु भीतर विश्वरे हुए घड़े के समान त्याग देना चाहिए नमबर दस मूर्ख सिश्य को उपतेश देने से दुष्ट इस्तरी का भरण पोशन करने से और दुखी जनों की संगत करने से बुद्धी मान वयक्ती भी कश्ट उठाता है